आज सुनी का स्वागत है मेरे चैनल के तो चलिए आज भूती फेलड़ी और तेस्टी नास्ता बनाने जारें इनकी में सबसे पहले में दो कच्ची आलू लिए और आलू को इस तरीके से स्खेल की और पानी के अंदर डाल देती इस तरीके से आप नास्ता जिरूर बनाएए जैसे एक पर आप बना लोगे तो पांग साथ दिल तक आप स्टोर करके इस नास्ते को रख सकते जब दे आपकी मर्जें की है या आपको बच्चों को टिसन में देना तो आप इस नास्ते को निकाल लिए और खराई करकी या डीज़ाई जैसे भी आपको पसंद है उससाथ से आप बच्चों को क्यारी करकी देते हैं यहां मैं दोनों आलों को कद्दू कर स्टैल लिए और ठंडी पानी के अंदर डाल दिये और अच्छे से इसको दो तिन बार साब पानी से दो लेते हैं और इस तरीके से पोहे को साइड में रखते हैं यहां दो समस्च बेशन ले रहें वेसं कोई भी आप बारे क्या जो भी आप कई पास है वो ले सकते हैं इसमें थोड़ा सा आप हल्दी पाउडर डाल दीजिए भूती अच्छा कलर आएगा मैंने यहां हल्दी पाउडर नहीं डाला है तो अच्छे से इसका पेस्ट बनागी और इसके अंदर डाल दीजिए पोहे के अंदर और पोहे को रख दीजिए 10 या 15 मिल साइड में इसमे पोहे अचछे से तूल जाएंगे और अच्छे से छोकने चांजिए यहां एक पेन दीजिए इसमें एक छोटी चंबस हैंने तेल दाला है और इसमें आदी चोटी चंबस गिरा डाला है और आदी च्छोटी चंबस इसके अंदर वॉकट तिल डालें present एक बारे की कटावा प्याज दाला है और इसको इस तरीके से फ्राइए कर लेते हैं। इसमें 2-3 भरी में डाल दीए कट करती हैं। या आपके स्वाज़गी साथ कें। जैसे किसी को कम पसंद होती है तिखा या किसी को ज्यादा दिखा खाना है। उसी प्याज चाहां पर हरी में डाल दीए। यहां एक चोथा चमस अल्दी पाउडर डाल दीए। और इसको थोड़ा साथ सोफ्ट होने तक पका लेते हैं प्याज को। फिर इसमें डाल देते हैं। जो आलू को कर्दू कस्ट करती रखा था। वो इसके अंदर डाल दीए। प्याज को बहुत ज़्यादा उसको कलर चेह नहीं करना था। हरका सबस्ट करना है। यहां नोर्माल इसमें मसाले डाल दीए। जैसे एक चोथा चमस नालमेशी पाउडर। नमक स्वार्गी साची डाल दीए। एक चोथी चमस बुना वाजीरा। एक चोथी चमस चाठ मसाला। इसमें डाल देती हूँ। एक चोथी चमस अमचूर पाउडर। थोड़ासा जैसे दोतिमेंट आप आलू को शोक टोर इने दीजी। फिर इसमें डाल दीजी। थोड़ासा गरम मसाला डाला था। एक चोथी चमस बुट जैदा नहीं एक चोथी चमस चमस पानी डाला। क्योंकि मसाला नहीं जले इसमीं। और फिर इसको दोतिमें तिस तरीके से पका लिए। आलू बहुती अच्छे से पक गया है। अब इसको ठंदा कर लेते हैं। यहां सेख करते हैं कि अभी जैसे पोहे को हो गया। 10-15 में पोहे अच्छे से शोक्ट हो गया। तो इसमें जो आपको पसंद है वो आप डाल के से जैसे मैंने नमक डाला है। दो लाल निल्ची को कट करकी डाला है। खूब ठाना मेंने हरा धनिया डाला है। आपीसुज़ेर जıtका हरी मीची या हरा धनियां जो भी आपको पसंद है। वह आप डालके इस तरीके से अच्छे से आपको मसल की एक डो जैसा आपको लगा की त्यारी कर लें इसमें कुछ नहीं करना है पानी वगेरे कुछ नहीं डालना हो जैसे आपको ऐसे लगे कि भूती ज्यादा यह ताइट है तब आप डाली यानि हलके से हातों के तेल लगाया है और इस तरीके से यह एकडम एकता करकी इस तरें लग देखें यह देखें एकडम सोक्ट आथा लगा कि त्यारी कर देट और पोई भी एकडम सोक्ट हो जाता है तो बहुत ही अराम से आथा लगकी त्यारी कि त्यारी किरते हैं यह जोटी ड muff Noch लें लेके जासे आफ चोटा यां बढ़ा तो इतना बना सकते तो जैसे आपर आलू के प्रांठे बनाते वह भते हैं उसस त तो आप ये बना के पिकिया और फिर आप कोई भी एटाय डब्दे के अंदर या टीखन के अंदर किसी में ये आप इस्टोर करके चीज के अंदर रख सकते हैं इस तरीके से इतनी त्यारी करकी और फिर आपको जड़ी टीफ्राइ करना है या बच्चू को देना है तब आप गर्म गर्म उसको फ्राइ करकी या से अलो फ्राइज जो भी आपको जिस तरीके से पज़न्द है उस तरीके से बच्चू को त्यारी करकी दे सकते हैं तो यहां जैसे मैंने रेड मेर्जी को कट करकी डाला था उस जगे आप से लिशेक्स भी डाल सकते हैं या ऐसे भी आप चोप है उपर से एक दिन परेंची करारा बनता है तो बहुत ही अच्छा लगता है तो आप शी रिक्रेस्ट हैं कि अभी तक आपने वीडियो देखा तो मुझे बहुत अच्छा लगा पर आगे भी आप इसे तरीके पे मुझे support करते रहिए और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को like share, comment कीजिए कोई भी आपको इसमें doubt हो तो आप comment करते हैं जब पूच सकते हैं तो इस तरीके से देखिए आप इसको जैसे अपन आलू के प्रांथे बनाते वही तरीका है इस तरीके से इसको उपर से बंद कर देना जैसे नीचे से हाथ लगाई इस तरीके से आपको बंद करती और हाथों में इस तरीके से आपको पोल गुमाद देना है बहुती आसान तरीका है ये और ये वीडियो कि इसको पसंद आया और कितने दिने आगे शेयर करा है मुझे कोमेंट करकी जरूर बताईए तो इस तरीके से में सारे बनाएंची त्यारी कर लेती हूं ये देखें बहुती अच्छा लग रहा है यहां में थोड़ा सा चेल डाल कि दोनों साइड से एकडम क्रिष्टी करा रहा होने तक या गोल्डन कलर आने तक आपर इसको फ्राई कर लेजी बहुती अच्छा लगेगा ये नास्ता और मैंने नास्ते के खूब सारे वीडियो डाल रहा है वो भी आप जाकी देखें चेक कर जीए बहुती अच्छा ना इसको फ्राई कर लेते हैं तो ये देखें दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन होने तक मैंने इसको फ्राई कर लिया अब गोती इच्छा नास्ता सभी को बहुत जादा पसंद आया तो चलिए फिकले उनको